किडिनी स्टोन से पीडित हैं तो ना खाएं ये चीजें, अनेथा हो सकती है गंभीर समस्या नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारी यूटूब चनल में दोस्तों, भाग दोड़ भरी इस जिन्दगी में लोगों को सारीरिक स्वास्त से जुड़ी हुई कोई ना कोई परेशानी लगी रहती है मौजूदा समय में पत्री की समस्या आम तोर पर सुनने को मिल ही जाती है किड्नी स्टों की समस्या में असानी दर्द होता है जिसको सहन कर पाना बहुत ही मुश्किल रहता है किड्नी स्टों की समस्या ऐसी है जो एक बार ठीक हो जाए तो दोबारा भी हो सकती है किडिनी स्टोन का सबसे बड़ा कारड हमारा गलत खान पान है और कम पानी पीने की आदद है अगर हमारा गलत खान पान है तो हम किडिनी स्टोन के साथ साथ कई सारी बिमारियों को भी नियोता देते हैं इसलिए खान पान का ध्यान रखना बहुत ही जरूरी है आपको बता दें कि यूरिन में मौझूद छोटे छोटे क्रिस्टल जब जमा होकर ठोस्पिंड का रूप ले लेते हैं तब किडिनी स्टोन की समस्या होती है अगर आप चाहते हैं आपको kidney stone की समस्या का सामना ना करना पड़े तो इन foods का सीमित मात्रा में सेवन करना बहुत ही आवस्यक है अगर आपको kidney stone की समस्या पहले भी हो चुकी है तो ऐसी इस्थित में आपको इन चीजों से परहेज करना चाहिए पहला है पालक पालक का सेवन करना हमारे स्वास्त के लिए बहुत ही फायदेवन माना गया है पालक आइरन का बहतरीन स्रोथ माना चाहता है पालक में धेर सारे vitamins और minerals मौजूद होते हैं परन्त जिन लोगों को किडिनी में स्टोन की समस्या है उनको पालक का सेवन भूल कर भी नहीं करना चाहिए इसकी वज़ा या है कि पालक में Oxalate होता है जो रक्त में मौजूद कैलसियम से खुट को बांध लेता है और urine में जाने नहीं देता है ऐसे में अगर किडिनी स्टोन के मरीज पालक का सेवन करते हैं तो उनको और भी जादा समस्या हो सकती है अगला है नमक किडिनी स्टोन से पीडित मरीजों को नमक का अधिक सेवन करने से बचना चाहिए क्योंकि नमक में सोडियम होता है अधिक मात्रा में नमक का सेवन किया जाए तो यूरिन में कैलसियम को जमाने का कारे करता है किडिनी स्टोन से पीडित मरीजों को चिप्स, फ्रोजन फूड, आज चीजों का सेवन करने से बचना चाहिए क्योंकि इनमें नमक बहुत अधिक मात्रा में पाय जाता है अगला है चिकन, मचली और अंडा जैसी चीजों का सेवन ना करें किडिनी के स्टोन से पीड़ित मरीजों को चिकन, मचली, अंडा, रेड मीट जैसी चीजों का सेवन करने से दोरी बनानी चाहिए क्योंकि यह चीजे सरीर में यूरिक एसिट का उत्पादन बढ़ाते हैं भले ही हमारे सरीर के लिए प्रोटीन बहुत ही आवस्यक है परन्त एनिमल प्रोटीन के इस्थान पर प्रोटीन के प्लांट बेश्ड स्रोत का सेवन करना चाहिए अगला है कोला या सॉफ्ट ड्रिंक्स का सेवन ना करें किड्नी स्टोन से प्रोटीन मरीजों को कोला या सॉफ्ट ड्रिंक्स का सेवन नहीं करना चाहिए आपको बता दें कि कोला में फास्प्रेट नामक केमिकल की मात्रा अधिक पाई जाती है जिसकी वोजासे किड़नी में स्टोन बनने की संभावना अधिक हो जाती है आक्सलेट वाली चीजों का सेवन अधिक ना करें जिन लोगों को किड़नी में स्टोन की समझतिया हैं उनको अधिक आक्सलेट वाली चीजे हैं जिसे चुकंदर, भिंडी, सकरकन, चाय, नट्स, चॉकलेट का सेवन अधिक नहीं करना चाहिए